हुआ है है हालो दोस्तों आपको पढ़ दब्स्ट बद इक भिला में हो आपका दोस्ते इनROओं ऐस्ट चाहन को सच वीडियो में हम देखने वाले हाउटू यूट्व मूजिक अैप और हाउट के यूट्यूब वीडियो स्थीमिंग music streaming app तो बैसिकली आपको क्या होता था अभी तक problem face करते थे लोग क्योंकि YouTube में हम वीडियो को सर्च करना पड़ता था जब हमें गाना प्ले करना होता था कहीं पर भी यह music सुनना होता था तो हम YouTube में जाते थे जाने के वाद में गाना सर्च करते थे सर्च करने के वाद में उसे प्ले करते थे और बजाते थे लेकिन क्या होता था कि हमें उसके अलावा भी दूसरी चीजें दिखती थी मतलब सिर्फ वसर्म यूजिक नहीं थी तो music के लिए basically एक stream बनाए गया है YouTube के दोरा यह आपको प्ले स्टोर में अबलेबल है वहां से आप जाके डाउनलोड कर सकते हैं या फिर मैंने वीडियो की नीचे लिंक दिया हुआ है वहां से भी आप डाउनलोड कर सकते हैं YouTube music stream music and play वीडियो का नाम से एप है और यह इस तरह के लोगों करने के बाद में आपके सामने जो इस तरह से आमने आता है फ्रेंट पेज होम इस तरह का आएगा जिसके अंदर में आपको ऊपर नियू रिलीज दिखेंगी यह काफी अच्छा एक फीचर क्योंकि लोगों को नए गाने नहीं पता होते थे कौन से रिलीज हो रहे हैं YouTube में बना हुआ है अगर चैनल सब्सक्राइब किया है तो ही पता चलता था कि इस चैनल में यह वाला नया आए आए आपको नियू रिलीज सीदे सीदे ऊपर देखने को मिल रहा है इसके बाद में रिकमेंडेशन मूजिक दिख रहा है जो कि आप जो गाने सुन रहे होते हैं उस चाते हैं गाने यहां पर कर सकते हैं सबस्वेले तो लेंग्विश कर सकते हैं वहां से जाके तो मैं यहां पर हिंदी पंजाबी इसका लावा और कौन से आपको पसंद है वह आप यहां पर कर सकते हैं नेक्स्ट क्लिक कर दिए नेक्स्ट करने के बाद में आपको यहां पर आ मैच होते हुए जो दूसरे आठिस्ट हैं वह आपको वहां पे देखने को मिलते जाएंगे उनको स्क्रीन कर दीजे अब आपको रिकमेंडेशन में उन्ही आठिस्ट के गाने देखने को मिलेंगे जो आपने स्लिट किये हुए हैं और इस तरह से आप जो है इसको कर सकते हैं तो उन्ही रिकमेंडेशन के साफ साफ को गाने सामने होम पे स्क्रीन में आपको देखने को मिलेंगे काफी अच्छा फीचर है इसके बाद मैं गाने आप जो है डारेट यहां से रिकमेंडेशन आर्टेस्ट वगर से प्ले कर सकते हैं लाइब परफॉर्मेंस यहां पर दिये से आपको कोई भी क्लिक करना उसको क्लिक करिए गाने को जैसी सुनने का तरीका वही है कि गाने को बस आपको प्ले कर देना है प्ले करने के बाद में वहां बजने लगता है यहां पर आप देखेंगे आपको लिस्ट प्लेलिस्ट एक शुरू हो जाती है और जिसको आपको वीडियो भी देखने को मिल रहा है साथ ही साथ में आपको नीचे और भी लिस्ट मिल रही है इन लिस्ट से आप गाना स्लेट कर सकते हैं जो भी गाना आपको नीचे स्लेट करना उस गाने को स्लेट कर लिए और उसको बजाएए मतलब लाइव स्ट्रीमिंग आपको जैसे म्य रिपीट बगएरा करना चाहते हैं तो उसकी और ओपशन यहां पर दिए उए गाना आपकोई करना चाहते हैं तो उसकी option आहाँ पर धीए नीचे तीन बटन दिये होए खूत है होउम हैруг होड्य वær्म लिस्ट पे जैसी आप क्लिक करेंगे इस समय जो आने आपने category select की हैं artist select करें उनके जो आपके सबसे जादा hit गाने होंगे hot मतलब जो अभी समय गाने होंगे जो की सबसे जादा अभी hit चल रहे हैं वो आपके list आजाएगी उसमें से आप सीधे click करिए और उन की आँगे पीछे और भी गाने होंगे जो आपके लाइन से आप सुन पाएंगे लास्ट आप्शन आता है library का library में आपको playlist को option है album को option है album पे आप click करेंगे तो यहां पर आपको music search करके आप डाल सकते हैं जैसे कोई series हो गाने की या किसी episode की या music की series आप यहां पर ढूर सकते और उनको click करके उनको आप अपनी प्लेस्ट में जोड़ सकते हैं यह आप यहां पर कर सकते इसके बात में like songs जो आपने गाने को likes किया है मतलब जो आपने यहां पर देखें तो आपको like करने का में यहाप्षण नहीं बतायां होगा तो जैसी एहाँ पर जब गाना चलता रहता है आप देखेंगे साइड में आपको लाइक का बटन बना है और इसएड में डिस्लाइक का बटन बना हुँआ तो जैसी आप यहाँ पर गाने को लाइक कर लेते हैं हैं तो अ rocks तूइ Caustdo क्रतें थентलिया अब आप जो नीचे लाइक स्के अंदर आएगा वहां पर आप देख सकते हैं वो गाना वहां पर आना शुरू हो गया है तो इस तरह से आपका जो लाइक से डिस लाइक वो भी आपको playlist वाला option यहाँ पर एक दिया हुआ है playlist वाले option में जो आपने लाइक song किये हैं है उसकी अच्ट प्लेडिस्ट बन रही है और इसके अलाबा अगर आप इसर पे playlist में कोई गाने को add करते हैं जैसे आपने यहाँ पर गाने देखें होंगे जो भी गाने आप home में देखते हैं उसको play करते हैं तो अगर आप उन गानों को इस playlist में add करना चाते हैं यह नई playlist बनाना जाते हैं तो यहां से आप देखेंगे बाई YouTube music playlist 40 गाने की बनी हुई है और अगर आप इसको अपनी playlist में जोड़ना जाते हैं तो add to playlist को option आएगा उस पर क्लिक करिए करने के बाद में यहां पर आप से पूछा आएगा कि आपके पास playlist बनी होगी यह आपको खुद create करना है तो create a new playlist पर click कर दीजेगा करने के बाद में my collection यह जो भी आप महां पर रखना चाते हैं ना उसको रख दीजे playlist को create कर लीजे और create करने के बाद में उसी playlist में आप उसको जोड़ सकते हैं तो हम यहां पर add to playlist करेंगे करने के बाद में my collection पर हमने प्लेलिस्ट में जुड़ गए अब यहां पर playlist के option में जब आएंगे तो आपको बस दो प्लेलिस्ट होगे एक जो आपने create की है और एक जो आप like songs की और यहां पर आप जैसी उसको click करेंगे तो आपको उससे जुड़े हुए यहां पर music की दिखेंगी तो उन playlist को भी आप यहां पर जो है add कर सकते हैं और उनको click कर सकते हैं क्लिक करने के बाद में direct आप यहां पर उसको play कर सकते हैं और यहां पर एक plus का option बना हुआ है उसको अगर आप click कर देते हैं तो आपकी playlist में वह जो है add हो जाता है साथी साथ में यहां पर आपको गाने के download करने का option बना हुआ है आप किसी गाने को play करते हैं ओ प्ले करने के बाद में यहां पर आप देखेंगे टरी डॉट बने हुए दोट पर क्लिक करें करने के बाद में डाउंलोड की और जान आपके ओफ-लाइन दाउंलोड हो जाएंगे तो इसमें कई बाते हैं कि सिफ और यहां पर आपको एक महीने का फ्री मिल रहा है जिसमें आपके सिर्फ और सिर्फ आपका ओडियो डाउलूड होगा और आपका वीडियो डाउलोड होगा यह काफी अच्छा फीचर है और यहां पर आपको पे का ऑप्शन दिया जा रहा है क्योंकि यह एक पेड मतलब प्रीमियम फीचर है तो अगर आप पे करना चाहते हैं तो करिए अधरवाइस डारेट वीडियो को डाउलोड करके उसको अफलाइन सुन सकते हैं ऑफलाइन का फिलाल यहां पर आप्शन नही वीडियों करें तो इसमें जो एड चलेंगी वीडियो के सामने में वह आपके चलेंगी और आप नहीं चाहते एका प्रीमियम उप्शन वह इस लिए दिया गया है ऑदर्वाराइस यह फridge kस्ट है अब आप देखके रहें और फियु आपका चलता रहेंगा stellए शनते रही है तो इस तरह से दोस्तों इसको यूज करिए इसमें अगर कोई प्राब्लम हो तुहारे वीडियो को नीचे कमेंट करके आप हमसे पूछ सकते हैं इसमें एक उपशन और है उपर यहां पर यहां पर जाएंगे यहां पर आपको लिमिट डेटा वाइफाई अगर आप च इसमें कि आप चाहते हैं कि कोई बी ऐसे वैसे जो आपके लिए सही नहीं है वह ना दिखाया जाए तो उसके लिए आप इसको चेक कर सकते हैं जब सिर्फ और पर प्रोप्रियेटर ही जो आपके में चलेंगे तो यह सैटिंग भी आप यहां पर ठीक कर सकते हैं तो इस तर टेक विला में, stay rock